हेलो दोस्तो, आप सबका मेरे यूटूब चैनल में स्वागत है दोस्तो, आज मैं आपके लिए लाई हूँ पाच मजेदार पहलिया इन पिक्चर्स को ध्यान से देखिए और बताईए, इन में से कौन सा पिक्चर और वन आउट है मतलब बाकियों से अलग है आप अपना जवाब कमेंड कीजिए तो फ्रेंट्स, चलिए इसका जवाब देखते हैं अगर आप ध्यान से देखोगे, तो पिक्चर और वन आउट है मतलब बाकियों से अलग है इन पिक्चर्स को ध्यान से देखिए और बताईए, इन मेंशे कौन सा पिक्चर और वन आउट है मतलब बाकियों से अलग है आप अपना जवाब कमेंड कीजिए तो फ्रेंट्स, चलिए इसका जवाब देखते हैं अगर आप ध्यान से देखोगे, तो पिक्चर शी और वन आउट है मतलब बाकियों से अलग है चार दोस्त राहूल, अमित, रोहन और राकेश रात में पार्टी करने के लिए कार से एक होटल में जाते हैं रात बर वो चारों पार्टी करते हैं और पार्टी खत्म होने पर अपने अपने घर निकल जाते हैं अगले दिन उन चारों का टेस्ट होता है रात बर पार्टी करने की वज़ा से वो लोग क्लास में लेट पहुशते हैं क्लास के बाहर ये टीचर खड़े रहते हैं टीचर चारों से लेट आने की वज़ा पुशते हैं तो राहूल कहता है सर हमारी कार का टायर पंचर हो गया था इसलिए हमें लेट हो गया टीचर थोड़ा सोचते हैं और कहते हैं ठीक है कल अलग से मैं तुम चारों का टेस्ट ले लूँगा फिर सभी वहाँ से चले जाते हैं अगले दिन जब वो क्लास में आते हैं तो टीचर उन्हें अलग-अलग कमरे में बैठाते हैं और उन्हें टेस्ट पेपर देते हैं टीचर उन चारों को एक ही कोस्चन देते हैं और उस एक ही कोस्चन से उन चारों का जूट भी पकड़ा जाता है तो दोस्तो टीचर ने उन चारों को ऐसा क्या सवाल दिया था जिससे उन चारों का जूट पकड़ा गया आप अपना जवाब कमेंट कीजिए तो दोस्तो क्या आपको पता चला टीचर ने उन चारों को कौन सा सवाल पूछा था कि उन चारों का जूट पकड़ा गया? तो चलिए इसका जवाब देखते हैं पीचर ने उन चारों को ये सवाल पूछा कि तुमारी कार का कौन सा टायर पंचर हुआ था सभी ने इस सवाल का अलग-अलग जवाब दिया था जिस से उन चारों का जूट पकड़ा गया इन पिक्चर्स को ध्यान से देखिए और बताईए इन में से कौन सा पिक्चर और वन आउट है मतलब बाकियों से अलग है आप अपना जवाब कमेंड कीजिए तो फ्रेंट्स चलिए इसका जवाब देखते हैं अगर आप ध्यान से देखोगे तो पिक्चर ए और वन आउट है मतलब बाकियों से अलग है इस पिक्चर को ध्यान से देखिए जिसमें वरुन और आलिया एक मुश्किल भरी सिच्वेशन में फज गये है तो दोस्तों क्या आप बता सकते हैं इन दोनों में से इस मुश्किल भरी सिच्वेशन में कौन बच पाएगा वरुन या आलिया आप अपना जवाब कमेंट कीजिए तो दोस्तों आपको क्या लगता है इन दोनों में से कौन बचेगा वरुन या आलिया मेरे हिशाब से तो इन दोनों में से कोई भी नहीं बचेगा वरुन की पीट पर एक बड़ाशा पत्थर गिरा है वो आलिया को उपन नहीं खिश सकता है इसलिए कुछ देर में वरुन का हाथ पकड़े रणने के बाद आलिया का हाथ छूट सकता है और नीचे गिरने से आलिया की मौत हो सकती है वही दूसरी कंडिशन में सापके काटने से भी आलिया की मौत हो सकती है इसलिए आलिया का बचना लगभग असंबव है वही दूसरी तरप, पत्थर गिडने से वरुन पूरी तरह जखमी है ज्यादा खून बहने से उसकी भी मौध हो सकती है ये तो हुई हमारी राय, आप अपनी राय कमेंड कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों पिछले वीडियो में हमने आप से एक सवाल पूछा था छेतरपल की दृष्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है और इस सवाल का जवाब है राजस्थान इस सवाल का जवाब बहुत सारे लोगों ने दिया है उन सब का घन्यवाद लेकिन हम सभी लोगों के नाम नहीं ले शकते हैं उन में से पहले छे लोगों के नाम है हशिन गौर, क्रिशन शुतार, कोमल, अपुर्वा, नूर आलम और तनवीर विर्ख और आज का हमारा कोशन ओप दड़े का सवाल है भारती सिनेमा के जनक कौन थे?